हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम झारखंड जूनियर इंजीनियर सिविल का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था 2016 में, उसमें आपके हाइड्रोलिक इंजीनियरिंग से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे वो सारे आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। आपका पहला क्वेश्चन है, a Newtonian fluid is defined as the fluid which. Question में पूछा है, एक न्यूटोनियन प्रवाह को एक प्रवाह के रूप में परिभाषित किया जाता है जो कैसा होता है। ऑप्शंस आपको दिए हैं, obeys Newton's law of viscosity यानी जो न्यूटन के श्यानता नियम का पालन करता है। ऑप्शन बी है आपका इज इनकम्प्रेसिबल यानी ये असंपीड्य होता है। ओबे हुक्स लॉ यानी हुक के नियम का पालन करता है, या फिर इज कंप्रेसिबल संपीड्य होता है। एक न्यूटोनियन प्रवाह को एक प्रवाह के रूप में परिभाषित किया जाता है जो न्यूटन के विस्कोसिटी लॉ को पालन करता है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, स्टैटिक फ्लूइड डील्स विद। जो स्टैटिक फ्लूइड होता है वो बर्ताव करता है। ऑप्शंस आपको दिए हैं, viscous and pressure force, viscous and gravity force, gravity and pressure force. Option D है आपका surface tension and gravity force के जैसा बर्ताव करता है। आपका जो स्टैटिक फ्लूइड है वो डील करता है ग्रेविटी एंड प्रेशर फोर्स के साथ। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in high cost land a lined canal of limited capacity may have a section of which of the following shapes. Question में पूछा है, बहुत महंगे क्षेत्र के लाइन चैनल का जिसका सीमित क्षमता हो उसका आकार कैसा रखा जाता है। ऑप्शंस आपको दिए हैं, ट्रेपोजॉइडल यानी समलंबाकार, क्रिब शेप्ड यानी नांद के आकार का, रेक्टेंगुलर आयताकार, हॉर्स शू यानी नालाकार।
एक बहुत ही महंगे क्षेत्र में अगर लाइन चैनल बनाना है और उसकी कैपेसिटी जो है वो लिमिटेड हो तो वहाँ पर जो है उसकी शेप रखेंगे क्रिप शेप्ड यानी नांद के आकार की। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन ओपन चैनल्स फ्लो यानी जो ओपन चैनल का प्रवाह होता है उसमें क्या होता है? Total energy line coincides with free surface यानी टोटल एनर्जी लाइन जो होती है वो फ्री सरफेस पर होती है। Hydraulic gradient line is below free surface, जो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन होती है वो फ्री सरफेस के नीचे होती है। ऑप्शन सी है hydraulic gradient line coincides with free surface, hydraulic gradient line जो होती है वो फ्री सरफेस पर होती है। ऑप्शन डी है आपका total energy line is below free surface यानी जो टोटल एनर्जी लाइन होती है वो फ्री सरफेस के नीचे होती है। आपके ओपन चैनल फ्लो में क्या होता है? ऑप्शन सी सही रहेगा, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन जो होती है वो फ्री सरफेस पर होती है। अगला क्वेश्चन है, which of the following mouthpieces is having maximum coefficient of discharge. पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा माउथपीस सबसे अधिक विसर्जन गुणांक प्रदर्शित करता है। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। एक्सटर्नल माउथपीस जो है वो सबसे ज़्यादा कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज प्रदर्शित करता है, या convergent and divergent mouthpiece, internal mouthpiece या फिर कन्वर्जेंट माउथपीस। आपके दिए गए माउथपीसों में से मैक्सिमम कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज जो है वो प्रदर्शित करता है ऑप्शन बी अभिसारी और अपसारी मुखांक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, discharge in clear overfall flume depends upon. पूछा है क्लियर ओवरफॉल फ्लूम में जो है डिस्चार्ज किस पर डिपेंड करता है। ऑप्शंस आपको दिए हैं the depth of water over the crest यानी शिखर पर पानी की गहराई पर, या फिर depth of water on upper stream side, जो ऊपर की अपर स्ट्रीम साइड होती है उसके पानी की गहराई पर, depth of water on down stream side यानी डाउन स्ट्रीम की पानी की गहराई पर, या फिर ऑप्शन डी है आपका the depth of water below the crest यानी शिखर के नीचे पानी की गहराई पर। आपके क्लियर ओवरफॉल फ्लूम का डिस्चार्ज जो है वो डिपेंड करता है शिखर पर पानी की गहराई पर। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है the characteristic features of a barrage is, यानी एक बैराज के कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या होते हैं। ऑप्शंस आपको दिए हैं प्रोविज़न ऑफ राइज्ड क्रेस्ट यानी उठान शिखर का प्रावधान होता है। ऑप्शन बी है आपका creation of storage reservoir on upstream यानी अप स्ट्रीम पर स्टोरेज रिजर्वायर के निर्माण का जो है विशेषता होती है। ऑप्शन सी है आपका provision of series of gates across the river for flow regulation यानी फ्लो रेगुलेशन के लिए नदी के पार फाटकों की श्रृंखला का प्रावधान होता है। ऑप्शन डी है that is is built in delta area only, ये केवल डेल्टा एरिया में बनाया गया है। एक बैराज की अभिलाक्षणिक विशेषता क्या होती है? ये होती है फ्लो रेगुलेशन के लिए नदी के पार फाटकों की श्रृंखला का प्रावधान होता है। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है in horizontal venturimeter of velocity of flow in main pipe is, यानी कोई एक हॉरिजॉन्टल वेंचुरीमीटर है उसमें प्रवाह की गति मुख्य पाइप में होती है। ऑप्शंस आपको दिए हैं greater than the velocity of flow at the throat section, यानी जो थ्रोट सेक्शन होता है उस पर प्रवाह वेग से अधिक होती है, या फिर lesser than the velocity of flow at the throat section, throat के सेक्शन पर प्रवाह वेग से कम होती है, equal to velocity of flow at the throat section यानी थ्रोट के सेक्शन पर प्रवाह वेग के बराबर होती है। ऑप्शन डी है आपका double the velocity of flow at the throat section.
थ्रोट के सेक्शन पर प्रवाह वेग से दो गुनी होती है। आपके हॉरिजॉन्टल वेंचुरीमीटर में प्रवाह की गति जो होती है वो आपके मेन पाइप में कंठ के काट पर प्रवाह वेग से कम होती है। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, specific speed of a pump is the speed at which a pump runs when. एक पंप की स्पेसिफिक स्पीड जिस पर पंप चलता है जब क्या होता है? ऑप्शंस दिए हैं, head develop is unity and shaft horse power is also unity, यानी इकाई हेड विकसित व शाफ्ट हॉर्स पावर भी इकाई। ऑप्शन बी है आपका यूनिट हेड विकसित व डिस्चार्ज एक क्यूबिक मीटर होता है, या डिस्चार्ज जो है एक क्यूबिक मीटर होता है और सॉफ्ट जो है हार्स पावर यूनिट होती है। ऑप्शन डी है ये विकसित डिस्चार्ज का दो गुना होता है। एक पंप की जो स्पेसिफिक स्पीड होती है जिस पर पंप चलता है जब क्या होता है, इकाई हेड विकसित और डिस्चार्ज जो है एक क्यूबिक मीटर होता है। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, power transmitted through pipes will be maximum when head lost due to friction is equal to. Question में पूछा है पाइप में पावर ट्रांसमिटेड अधिकतम होगी जब फ्रिक्शन के कारण हेड लॉस बराबर होगा। ऑप्शंस आपको दिए हैं, नलों के प्रवेश पर टोटल हेड का 0.5 गुना, ऑप्शन बी है आपका नलों के प्रवेश पर टोटल हेड का 0.25 गुना, या नलों के प्रवेश पर टोटल हेड, या फिर नलों के प्रवेश पर टोटल हेड का 0.33 गुना। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। तो आज के इस वीडियो में हमने Jharkhand SSC JE civil engineering का जो एग्ज़ाम हुआ था 2016 में, उस क्वेश्चन पेपर में हाइड्रोलिक इंजीनियरिंग से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे वो सारे आज के इस वीडियो में हमने कवर कर लिए हैं। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।